हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं patta gobhi के ये टेस्टी कबाब, जो खाने में इतने मज़ेदार हैं कि आप Non-Veg कबाब खाना बंद कर देंगे। हर रोज़ बनाकर यही खाएंगे क्योंकि इतने टेस्टी हैं ये खाने में बहुत ही ज़्यादा, और बनाने में भी बहुत ही ईजी है, बहुत ही फटाफट से ये बन जाते हैं और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी हैं। तो चलिए बनाते हैं, इसे शुरू करते हैं बनाना। तो कोई भी नहीं कहेगा ये patta gobhi से बना है। तो ये देखें, ये मैंने ले ली है patta gobhi. तो ये बड़ी थी तो मैंने आधी ले ली है, आधा किलो है ये patta gobhi. इसको हम कर लेंगे कद्दूकस। तो इस तरह से कद्दूकस कर लें। तो सारी patta gobhi हम कद्दूकस कर ली है मैंने। तो अब इसमें हम डाल देंगे नमक। तो नमक डालकर थोड़ी देर के लिए इसे रख देना है ताकि इसका अच्छे से पानी निकल जाए, ठीक है। तो इसे हम एक तरफ रख देते हैं थोड़ी देर के लिए। तो इसका इस तरह से मिला दें नमक डालकर और फिर ढक कर रख दें इसे, ठीक है। तो, तो ये देखें थोड़ी देर हो गई है इसे रखे हुए। अब इसको हम दबा दबा कर इसका पानी हम निकाल देंगे, ठीक है। तो यकीन जाने इतने टेस्टी बनते हैं ये कबाब, कोई कह भी नहीं सकता कि ये patta gobhi से बनाए हैं और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं ये। तो इस तरह से दबा दबा कर पानी इसका निकाल दें। तो सारा पानी हम इसका इसी तरह से निकाल देंगे, ठीक है। तो ये मैंने सारी patta gobhi का पानी निकाल दिया है। इसमें डालेंगे हरी मिर्च, प्याज और धनिया। तो ये छोटा छोटा कट कर रखा है, ये डाल दिया। अब इसमें हम डालेंगे मसाले। तो नमक हमने पहले से डाल रखा था, ये हमने लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। तो नमक हम थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि हमने पहले डाल दिया था जब हमने पानी निकालने के लिए रखा था जब, तो अपने हिसाब से डाल लें नमक। तो इसमें थोड़ा सा नमक मैंने डाल दिया है। तो अब हम और मसाले डालेंगे इसमें, ठीक है। तो ये हमने चाट मसाला डाल दिया। अगर आप चाट मसाला नहीं डाल रहे हैं तो आमचूर डाल सकते हैं, वरना चाट मसाला ही डालें। ये गरम मसाला डाल दिया है हमने, ठीक है। तो और इसमें हम डालेंगे अब ये काली मिर्च कुटी हुई और ये हमने चिली फ्लेक्स डाला है। आप चाहें तो पिसी हुई मिर्ची डाल सकते हैं, लाल वाली। थोड़ी सी हल्दी हल्दी डाल दी है कलर के लिए। और ये मैंने चावल का आटा डाला है। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो चावल को मिक्सी में पीसकर इसमें डाल सकते हैं आटा बनाकर। तो इसे हम मिक्स कर देते हैं इस तरह से और फिर हम इसमें बेसन डालेंगे, ठीक है। तो ये मैंने एक कटोरी आधा लगभग बेसन ले लिया है, आधा कटोरी। तो इसे थोड़ा थोड़ा करके हमने मिक्स करना है। तो इस तरह से मिला लें और थोड़ा थोड़ा करके डालें, ठीक है।
तो ये देखें, इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके मैं डाल ले रही हूँ। तो सारा बेसन हम इसमें डाल देंगे इस तरीके से। तो ये बहुत ही फटाफट से बन भी जाते हैं और खाने में बहुत ही मज़ेदार होते हैं। तो इस तरह से मिक्स कर दें। तो सारा हमने बेसन डाल दिया है, सारा बेसन लग गया था इसमें। तो अच्छे से मिक्स करते हैं और अब देखें ये अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो अब हम इसके बना देंगे कबाब। तो थोड़ा थोड़ा लेकर ये इस तरह से दबाकर इसके कबाब बना दें इस तरीके से, ठीक है। तो सारे ही कबाब तैयार कर लेंगे इस तरह बनाकर। तो सारे कबाब इसी तरीके से बना लें, ठीक है। तो कटहल के कबाब की वीडियो भी मेरी डली हुई है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो ये सारे कबाब मैंने बना लिए हैं। अब इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो उसके लिए हमने तेल को गरम कर लिया है। तो एक एक करके हमें इसे डालना है इसमें, ठीक है। तो गैस को हमने हल्का कर दिया है, तेज़ तेज़ तेल को तेज़ गरम कर लिया था और फिर गैस को हल्का कर दिया था। तो थोड़ी देर के लिए हमें इसे हल्की गैस पे फ्राई करेंगे, फिर से तेज़ कर देंगे गैस और फिर से गोल्डन ब्राउन कर लेना है हमें, ठीक है। तो पलटते हुए इसे सेकना है इस तरह से, पलट पलट कर सेक लेना है। थोड़ी देर गैस को हल्का रखना है, फिर थोड़ा तेज़ करके सेकना है, ठीक है, ताकि अच्छे से अंदर तक पक जाएँ। तो ये देखें, इस तरीके के सारे कबाब हमें तल लेना है। ये सारे कबाब तल लिए हैं और बहुत ही मज़ेदार बने हैं, यकीन जाने। तो अब मैं इसे आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये बहुत ही क्रिस्पी हैं और बहुत ही मज़ेदार हैं, ये देख सकते हैं आप। तो मैंने यहाँ हरी चटनी के साथ सर्व करे हैं, आप चाहें तो सॉस के साथ भी खा सकते हैं, दोनों के साथ ही ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो यकीन जाने ये बहुत ही टेस्टी बने हैं। आप भी बनाइए और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। और चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दें ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आपको मिले। मिलती हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।